मुबायल तो मिल गया ना बागी लैक्टाप पैसे बगरा कहां पर बताओ नो कि इसने किम्ती सामान चोरी कि है इसको अब हमेरा बेटा है तो चोटा बचा है ने इसको जमानत पर छोड़ देते हैं कैसे जमान उपर रिया करेंगे मेरा किम्थी समान है तो मुझे रिकावर करके दें नहीं ऐसे नहीं हो सकता अपने वैकिल से बात करूंगा ऐसे नहीं हो सकता यह बेवना वच्छा है अल्लावसलाम अलेकूम वैकिल साप मैं थाने में मौझूद हूँ आप बराई महरबानी यहां थाना तश्रीब ले आए मेरे बेटे को पुलीस हवालाद में बंद कर रहे हैं आप बराई महरबानी जल्दी पुलीस इस्टेशन तश्रीब लाएं आयोस आप आप से गुजारीशे मेरे वकील के आने तक आप थोड़ा इंतिजार कर लाएं इस बच्चे के सिलसले में हाजर हुआ हूँ मुझे पता चला आपने अरेस्ट किया है तो जुनाब एक तो ये बात है कि पहले आप देखें कि इस बच्चे का ये बर्थ सर्टिफिकेट है तो 15 साल 9 महीने और कुछ दिन इसकी उमर बनती ठीक है और ये आप इसकी जो है न हूँ कि ये आप जो चोरी के इल्जाम में इस बच्चे को ले आए हैं तो आप इसको अरेस्ट नहीं कर सकते ये इस जो जुर्म है इसकी सजा जो है वो तो 7 साल से कम है ये 2018 के अंदर जोविना इल जस्टर सिस्टम एक्ट 2018 आया है इस एक्ट में अगर आप देखें तो ये शेक्शेन आपकी नजर से शॉयद गुजरा होगा सक्शन सिक्स है और सब सक्शन तरी है तो इसके अंदर ये है कि अगर बचे की उमर 16 साल से कम होगी तो वो जुरम उसके लिए बेले बेलो फैंस है तो ये इसका जो जमानत है ये इसका हख बनता है ये इसको रायत नहीं ह ये अपनी इस पे जमानत पे आप इसको रहा कर सकते हैं आपके पास इक्तियार है बाकि जो भी आगे तफ्तीश होगी ट्राइल चलेगा वो पता चल जाएगा उसमें जो भी होता है लेकिन आप इस बच्चे को जो है ना वो जील नहीं भेज सकते हैं अब देखो भाई वकील से मैंने सुना है ठीकिन ये 16 साल का बच्चा इसका बच सट्टफिकेट है इसको हम जमानत पे छोड़ देते हैं ठीक है वकील साब ने कहा है कि निया कानून आए 2018 में 16 साल के बच्चे को जमानत होना चाहिए चनाचे में इसकी जमानत पे इसको रहा करता हूं झाल झाल